नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। गर्मी इस बार बहुत ही बढ़ गई है, तो मैंने सोचा थोड़ी सी दूर करने के लिए मैं बनाती हूँ ये बहुत ही ठंडक रिफ़्रेशिंग ये सौंफ का शरबत, और ये इतना बढ़िया लगता है ना पीने में। तो उसके लिए आपको एक पैन ले लेना है, इसके अंदर आपको डालनी है सौंफ, जिसे fennel seed भी हम कहते हैं, और इसी के साथ हम डालेंगे साबुत काली मिर्ची, ये छोटी वाली हरी इलायची और थोड़ा सा जीरा। अब इन सभी को हमें बिल्कुल धीमी आंच पर तकरीबन तीन से चार मिनट तक अच्छे से भूनना है। ध्यान रखिएगा आंच जो है वो धीमी होनी चाहिए, अगर तेज़ हो-, होगी तो ये जल सकता है। तो धीमी आंच पर अच्छे से भूनने के बाद इसे हम मिक्सर जार के अंदर डाल देंगे और इसके अंदर हम डालेंगे मिश्री, चीनी नहीं मिश्री डालनी है। थोड़ा सा फूड कलर डाल देंगे, ग्रीन फूड कलर, ये टोटली ऑप्शनल है, आप ना डालें तो कोई बात नहीं, इसे ढककर पीस लें और ये एक पाउडर तैयार हो जाएगा। अब ख़ास बात क्या है कि ये पाउडर को आप बनाकर स्टोर कर सकते हैं काफ़ी दिनों तक, और जब मन चाहे ठंडे पानी में या ठंडे दूध में इसे मिलाकर पिएं। तो आपने देखा है कितनी आसानी से ये तैयार हो गया है। और मैं हमेशा ही जब भी गर्मी आ जाती है ना तो मैं ये पाउडर बना के रखती हूँ इस तरह से जार में भरकर, और जब मन चाहे तब मैंने ठंडे पानी में पी लिया या फिर ठंडे दूध में। और दूध में बनाने के लिए आपको इस तरह से एकदम ठंडा दूध ले लेना है। इसके अंदर ये जो हमारा बनाया हुआ सौंफ का पाउडर है तकरीबन तीन से चार चम्मच जितना डाल देना है, जिस हिसाब से आपको सही लगे उतना आप डालिएगा। अच्छे से इसे ब्लेंडर की मदद से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर आप देखिए कि जो ग्रीन फूड कलर हमने डाला था ना, उससे थोड़ा सा कलर आ जाता है, पर अगर आपको नहीं पसंद है तो आप ना डालें। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने ग्लास ले लेना है और थोड़े से आइस क्यूब्स डाल देने हैं, क्योंकि ठंडा ठंडा ये पीने में काफ़ी बढ़िया लगता है। और इस तरह से ये अच्छे से ग्लास को पूरा भर देना है। तो लीजिए ये तैयार है बढ़िया सा सौंफ का शरबत, और ये इतना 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 टेस्टी लगता है ना, जब भी आप इसे बनाएंगे आपको मज़ा ही आ जाएगा पीने में, और घर पर भी सभी को पसंद आएगा। आपको लग रहा होगा कि सौंफ का स्वाद कैसा लगेगा, पर सच्ची में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो इस भयंकर गर्मी में इसे ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट्स में बताएं आप, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ। आज तब तक के लिए thank you for watching.